हेलो एवरीवन, मैं हूँ शमा और आप देख रहे हो मेरा channel simple beauty and lifestyle in Hindi. तो आज के इस हैक में हो सकता है आपके लिए कुछ काम का चीज़ निकल आए। जो भी चीज़ आपको पसंद आती है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये वाली आपको अच्छी लगी, आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे कॉर्नर से एक हैंकी लिए, सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि एक हैंकी ले लीजिए या हैंकी बराबर कोई भी कपड़ा ले लीजिए। और करीबन दो इंच के कोने से मैंने ले लिया है और फिर उसको इस तरह से एक मार्क कर लेंगे। दो दो इंच लीजिए लंबाई में और ये मार्क कर लीजिए ऐसे, ये देखिए। इसको इस तरह से क्रीज कर लेंगे। ये देखिए ऐसे कर लेना है। और उसके बाद से इन पे मैंने लगा दी है कोने को लॉक करने के लिए सिलाई। दोनों तरफ सिलाई लगा दीजिए। सिलाई लगाने के बाद इसको हम दोनों को एक बराबर इक्वल फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए फोल्ड कर लिया बीचों बीच में लाके, देखिए ऐसे आएगा। फिर ये वाला पार्ट इधर से मोड़ेंगे और इसको कर देंगे अंदर, ऐसे अंदर कर देना है ये वाला कॉर्नर और उस साइड में छोड़ देंगे। अभी इसमें हम सबको पकड़ के एक बटन को टाक देंगे, यानी कि नीचे वाला जो कॉर्नर अंदर किया था उसको और दोनों साइड वाले पीसेस को एक साथ तीन पीसेस को हमें इस बटन के साथ टाक देना है। तो ये देखिए टाक दिया मैंने, ये देखिए तीनों एक साथ हो गया और इधर से एक बॉक्स बन गया है। बीच से हमारा ये ओपन है और इधर वाली को सिर्फ हम दोनों को आपस में पकड़ के ऊपर वाले को सिर्फ टाके लगा देंगे दोनों को। ये देखिए ये दोनों को टाके लगा दे रही हूँ मैं, ऐसे टाके लगा देने हैं। यहाँ से ये खुला है और ये साइड ओपन है। अब इस वाले साइड पे भी एक बटन लेंगे और सिर्फ इस कॉर्नर पे एक बटन लगा देंगे नीचे की तरफ। देखिए मैंने नीचे लगाई है, ये ध्यान रखिएगा। अब जो हमने टाके लगाए हैं वो नीचे से इस बटन को लॉक कर दीजिए यहाँ से। ये देखिए दो बटन हमने सेम लगाए थे, इस तरह लगा दीजिए। नीचे से बटन को मैंने टाके के साथ लॉक किया है ऊपर लाके, ये ऊपर यहीं से खुल भी जाएगा, ऐसे खुल जाएगा ये। अभी आप जितना भी टिश्यू आप पैकेट वाला लाते हैं जिसमें डब्बा नहीं होता है, उसके लिए आपका एक टिश्यू पाउच बन के रेडी हो गया है। बस नीचे से डालिए, बटन को यहाँ पे लॉक कीजिए और एक पाउच बन के रेडी है। ऊपर से आप टिश्यू को आराम से निकाल लीजिए, इजी वॉश कीजिए इसको।
दूसरी जो चीज़ बता रही हूँ, इस तरह का सिंगल पीस या पुराने सॉक्स के हैं तो उनका बहुत इजी इस्तेमाल कर सकते हैं फटे हुए सॉक्स का। जितने भी फर्नीचर हैं, एक सॉक्स पहनिए फटे हुए या फिर जो भी सिंगल पीस के हैं, और जितने भी फर्नीचर है उनको इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। आप कोई भी डिटर्जेंट का यूज़ कर सकते हैं इसमें क्लीनिंग के लिए, कोई भी यहाँ पे एक सॉक्स का और हैक मैं बता रही हूँ, तो ये है आ, जो स्क्रबर आता है, कोई भी स्क्रबर ले लीजिए। और सॉक्स लिया है मैंने पुराना, तो कोई भी सॉक्स सिंगल पीस या फटा हुआ कुछ भी ले सकते हैं। और स्क्रबर को या तो आप इस तरह से इसके ऊपर चिपका दीजिए या फिर आप इसको थोड़ी थोड़ी दूरी पर टाके मार दीजिए, बड़े बड़े टाके लगा दीजिए एक साइड में सिर्फ, और पूरा ऊपर तक ये हम लगा देंगे। तो ये देखिए इस तरह से पूरा गोलाई में कर लीजिए। तो ये देखिए दो साइड मैंने कर लिया है और लंबी लंबी मैं बस सॉक्स में इतना करना है कि मजबूत भी रहे और सॉक्स में फिक, आ, फिक्स भी हो जाए। तो ये मैंने कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से। अभी ये काम क्या करेगा आपका, तो ये हाथ में इजीली आप पहन लीजिए और जितनी भी गंदी टाइल्स है आपकी किचन के लिए अलग बना लीजिए इसको और बाथरूम के लिए अलग बना लीजिए। मैंने इस तरह का एक DIY किया था जिसमें मैंने अमेज़ोन का देख कर DIY किया था, तो इसमें मैंने ग्लव्स बनाया है। लेकिन मुझे लगता है कि एक सॉक्स भी आप बना लेंगे ना, सॉक्स के ऊपर बना लेंगे ना ये, तो भी आपका काम उसी तरह करेगा। इस पर आप डिटर्जेंट डाल दीजिए, लिक्विड डाल दीजिए, कुछ भी क्लीनिंग वाला, और इजी आप इसको क्लीन कर लीजिए कुछ भी। और जो जो चीज़ें आप क्लीन करना चाहते हैं, आप चाहो तो सिंपल सॉक्स पहन के आप उसके साथ क्लीन कर सकते हैं या फिर आप स्क्रबर की हेल्प से क्लीन कर सकते हैं।
देख सकते हो कि काफ़ी डस्ट जमी हुई है कीबोर्ड पर और ये बहुत अच्छे से क्लीन कर रहा है। मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको कि कितनी डस्ट जमी हुई है और एक ही बार में ये बहुत अच्छे से क्लीन कर देगा।
दो तरह के मैंने सॉक्स के हैक इसमें आपको क्लीनिंग के पर्पज़ से बताए हैं और जो मैंने स्क्रबर वाला हैक बताया गाइस वो बहुत ही सुपर्ब है।
तो बहुत अच्छे से कीबोर्ड को आप साफ़ कर सकते हो पुराने सॉक्स से। तो सिंपल एक सॉक्स को आप हाथ में पहन लो और इस तरह से पूरे अच्छे से इसको सफ़ाई कर सकते हो।
आप उससे किचन की चिपचिपी जो टाइल्स होती है ना, उसको आप क्लीन करेंगे तो बिल्कुल वो क्लीन हो जाएगी।
तो पुराने सॉक्स से आप इस तरह से क्लीनिंग कर सकते हैं आप कई तरीक़ों से।
ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। तो ये वाली हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा सॉक्स को लेके।
टीवी फ्रीज को भी आप इस तरह से पुराने सॉक्स से इसका यूज़ आप कर सकते हैं।
अक्सर क्या होता है कि लंबे टाइम तक अगर पराठा बनाते रहते हैं तो तवा में अजीब सा चिपचिपापन आ जाता है जो लिक्विड डिटर्जेंट से नहीं जाता है बाद में। तो इसके लिए एक छोटी सी टिप है, आप तवे को जो है गैस टॉप पे रख दीजिए, ऑन कर दीजिए गैस को। और ये है वाइट विनेगर जो हम लोग नूडल वगैरह में डालते हैं, वही विनेगर है ये। एक चम्मच या डेढ़ चम्मच इसको ले लीजिए और गरम तवे पे इस तरह डाल दीजिए। और जितने भी चारों तरफ चिपचिपापन जहाँ जहाँ ज़्यादा रहता है वहाँ वहाँ इस तरह से चम्मच से आप फैला लीजिए। थोड़ा देर 10-15 सेकंड छोड़े रखिए, उसके बाद से इसको क्लीन कर लीजिए। चिपचिपापन बिल्कुल चला जाएगा और रोटियाँ वगैरह जो है ऑयली नहीं होंगी। अगर घर में छोटा बच्चा है और वो दूध की बॉटल यूज़ करते हैं आप उसके लिए, तो एक छोटे सॉक्स से उसको कवर कर दीजिए। अगर मार्केट वगैरह में आप कभी कवर भूल जाते हैं तो आप छोटे सॉक्स को इमरजेंसी में भी कवर की तरह यूज़ कर सकते हैं इसको।
एक हैंगर ले रही हूँ मैं मेटल वाला। आ, कई बार मुझे कमेंट आता है कि मैम हैंगर जो है हमारा मुड़ता नहीं है, पर गाइज़ ये वही हैंगर है जो मार्केट में मिलता है और इसको भी हम थोड़ा मेहनत करके ही मोड़ते हैं। तो ये थोड़ा फॉरवर्ड करके वीडियो मैं अपलोड करती हूँ कि आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, लेकिन टाइम उतना ही लगता है, तो दो तीन मिनट आप इसको दीजिए तब मोड़िए। तो ऐसे मैंने मोड़ दिया है इसको, देखिए नीचे से बस ऊपर ले आना है वी शेप में और इस तरह से हैंगर को मोड़ देना है, बस इतना ही। बस इसको वी शेप में इस तरह से मोड़ देना है और कहीं पे भी किचन में इसको हैंग कर लेना है। ये देखिए बहुत आसान है इसको नीचे से उठा के ऊपर मोड़ना। अब इसका यूज़ जो है, आप सबसे पहले तो आप चकला बेलन जो हमारा कहीं इधर उधर रखा रहता है किचन में, तो कॉकरोच वगैरह उस पर चढ़ते हैं या आने का डर भी रहता है, तो इससे ये सेफ़ रहेगा। आप एक हैंगर को इस तरह मोड़ करके चकला बेलन स्टैंड चिमटा वगैरह रखने के लिए इस तरह से बना सकते हैं। कहीं पे भी इसको स्टैंड कर दीजिए, अपना हैंड टॉवल भी इसमें टांग सकते हो जैसे कि मैंने किया है। जैसे कि मैंने कहा कि ये कई तरीके से यूज़ होता है, तो इस तरह की बहुत सारी लीड जो है किचन में पड़ी होती हैं जिनका काम हम बहुत कभी-कभी करते हैं, कम यूज़ में लाते हैं, उनको एक साथ इस तरह से रखिए। मैंने दो ही रखा है, आप अंदर की तरफ और भी लीड इसको रख सकते हैं। तो कौन सा हैक आपके काम का है ज़रूर बताइएगा, कौन सा हैक। गाइस लाइटर का यूज़ तो सभी करते हैं और वन टाइम ऐसा आता है कि ये चिप चिप करने लगता है, क्लीन नहीं हो पाती है इसकी अच्छे से क्लीनिंग। तो एक छोटी सी टिप बता रही हूँ जिससे इसका चिपचिपापन बहुत इजी तरीके से आप दूर कर सकते हैं। ये है nail paint remover, nail polish remover जो दस पंद्रह रुपये वाली आती है वो है। और देखिए मैंने हल्का सा सिर्फ इसको लगाया है, कैरी बैग का कपड़ा लिया था मैंने और उसमें थोड़ा सा लगा करके इसको मैंने क्लीन कर दिया है। इस तरह से क्लीन करिएगा तो ये देखिए फटाफट ये क्लीन हो जाएगा। इसमें जितनी भी आप पीलापन था, जितना भी तेल का छींटे आते हैं या मसाले के छींटे आते हैं, जितनी भी जमी हुई रहती है वो सब इस नेल पेंट रिमूवर से निकल आएगा। ये देखिए, तो क्लीन कर लीजिए ऐसे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कैरी बैग, कोई भी एक बड़े साइज़ का कैरी बैग ले लीजिए और तेरह इंच रख करके इसको हम कट कर लेंगे। इधर से मैंने तेरह इंच लिया है तो तेरह इंच ही लीजिएगा और इधर से साइड से कट कर लेंगे। बाकी जो हैंडल से क्लोथ निकल रहा है वहाँ से मैं ले लूँगी इसको। बस एक चीज़ और दिखा दूँ कि ये दो साइड बंद है और दो साइड खुला हुआ है। तो यहाँ पे आटे का पैकेट ले लीजिए या चावल का जो पैकेट आता है वो ले लीजिए। ये बिल्कुल हम ज़ीरो कॉस्ट पे बना रहे हैं, इसीलिए मैंने आटे का पैकेट का यूज़ किया है।
तो यहाँ पे इसी के साइज़ का मैंने पैकेट को कट कर लिया है। अभी हम जो एक साइड सिलाई लगा देंगे इसकी, ये देखिए एक साइड लंबाई में सिलाई लगा दी है, थोड़ा सा छोड़ दिया है मोड़ने के लिए, सीधा कर लिया मैंने इसको। अब ये आटे का पैकेट जो मैंने इसके साइज़ का कट किया था, इसको कट करके इसमें हम इंसर्ट कर देंगे। तो यहाँ देखिए मैंने इसको इंसर्ट कर दिया, एक बराबर कट किया था मैंने तो एक बराबर आ गया। अब यहाँ पे इसका माउथ बंद कर दीजिए और आप चाहो तो पाइपिंग लगा दीजिए, नहीं चाहते हैं तो पाइपिंग बिल्कुल मत लगाइए, बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ एक सिलाई कर लीजिए। यहाँ मैंने कैरी बैग को कट किया है और पाइपिंग लगाऊंगी मैं। बस इस तरह से चारों तरफ मैंने इसमें पाइपिंग लगा दी है और कोई काम मैं नहीं कर रही हूँ। बीच में आप चाहो तो इसमें तो इसमें कोई ज़रूरत नहीं है कोई सिलाई लगाने की, कुछ भी करने की। अब ये किस तरह वर्क करेगा, ये एज आ fridge matt आपका वर्क करेगा। इसमें कोई खर्च नहीं किया है मैंने, सिर्फ आटे का पैकेट मैंने अंदर डाला है और दो सिलाइयाँ लगी हैं। आप चाहो तो पाइपिंग लगाइए, ना लगाइए, मल्टी कलर का यूज़ कीजिए और कई सारे इसमें बना के आप इसमें fridge matt की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं दोनों साइड से। अगेन मैं ले रही हूँ एक कैरी बैग, और कैरी बैग जो है बिल्कुल जो ट्रांसपेरेंट वाला कपड़ा है वो मैंने बचा बचा के रखा था। जब भी मेरे पास आया था मैं फ़ौरन उसको निकाल के मैंने अलग कर लिया है और इसको हल्का सा मैंने पानी में वॉश किया है। तो एक बार ये पानी में वॉश कीजिएगा और कोशिश करिएगा कि गंदा ना हो, बिल्कुल क्लीन हो, ये नया हो। और दूसरी चीज़ सिर्फ वाइट ही हमें यूज़ करना है और कोई कलर नहीं यूज़ करना, ये ध्यान दीजिएगा। साइड से मैंने ओपन किया है, नहीं नीचे से मैंने ओपन किया है, नीचे से खोलिएगा तो इस तरह से ये फैल जाएगा। अब यहाँ एक प्लेट ले रही हूँ। ये बहुत ज़रूरी है कि प्लेट की जो आ, गोलाई है एक साइड की वो करीबन साढ़े आठ इंच है, तो साढ़े आठ इंच की प्लेट को देख के ही लीजिएगा, इससे बड़ा मत लीजिएगा। निशान लगा लीजिए, निशान लगा के इस तरह से गोलाई में इसको कट कर लीजिए। तो एक साथ मैं दोनों साइड कट कर रही हूँ बैग का, जिससे मुझे दो पीसेस मिलेंगे इसमें प्लेट की गोलाई के साइज़ में। तो ये दोनों निकाल लेती हूँ मैं। तो गाइज़ यहाँ देखिए ये दो पीस मैंने एक साथ कटिंग की है और अब इसको हम यहाँ से आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा और थोड़ा ध्यान दे के देखिएगा। एक फोल्ड मैंने किया बीच से सर्कल का और एक फोल्ड करीबन एक इंच उठा करके, एक से सवा इंच उठा करके हम ऊपर रख देंगे। फिर से मैं दिखा रही हूँ, सर्कल को हाफ कर लीजिए और सवा इंच करीबन फिर सर्कल को उठाइए और दूसरे के ऊपर रख दीजिए। साइड में हमारा इतना पार्ट बचेगा। तीन इंच ऊपर से, तीन इंच नहीं, मैं उंगली का माप बता रही हूँ आपको, तीन उंगली का माप ले करके यहाँ पे हम कटिंग करेंगे। कट जो है हमारा करीबन एक उंगली के बराबर इस तरह से नीचे ले आइए ये देखिए, अब इन दोनों को ऊपर जो कट किया था और एक फिंगर का गैप देके नीचे जो कट किया है, इन दोनों को करीबन दो डेढ़ इंच में हम कट कर लेंगे ऐसे। इतना समझ में आ गया होगा आपको। चार उंगली का गैप दिया है, फिर एक फिंगर की हेल्प से यहाँ से कट किया है तो ये कुछ इस तरह से कट होगा। इसको अब हम खोल देंगे। खोलने के बाद दो फिंगर का मैंने फिर से गैप दिया है और एक कट लगा रही हूँ मैं। ये देखिए, करीबन इस तरह से कट लगा के ये एल शेप में देना है। एक इंच का कट लगाइएगा, एक से सवा इंच का, और एल शेप दे दीजिएगा। ऊपर की तरफ मैं ले गई हूँ तो ये एल बन गया है। फिर से एक फिंगर का गैप दीजिए और ये ऐसे कट लगाएंगे और करीबन हम डेढ़ इंच का गैप फिर देंगे और यहाँ से हम इसको नीचे वाले कट से ऊपर वाले कट को मिला देंगे। ये देखिए, इस तरह से गोल कर देना है यू शेप में। थोड़ा सा ये वाला ऊपर वाला होल जो है मैं थोड़ा बड़ा कर रही हूँ, ऊपर की साइड में कट करूँगी मैं ऊपर की तरफ। हल्का सा इसको बस थोड़ा सा कर दीजिए ट्रिम। बाकी यहाँ पे देखिए ये हो गया है। अब इसको हम ओपन करेंगे। इस तरह का एक मास्क रेडी कर लीजिए। ये मास्क रेडी हो गया। ये लिप के लिए है, ये नोज़ के लिए है और ये आई के लिए है। नोज़ वाला थोड़ा सा मैं कॉर्नर से और ट्रिम करूँगी। ये जो है कॉर्नर पे थोड़ा सा गोलाई में रहेगा, हल्का सा कॉर्नर हटा दीजिए बस, और कुछ नहीं करना है। ये हमारा मास्क बन के रेडी हो गया है। अब इसका हम लिक्विड बनाएंगे। लिक्विड बनाने के लिए एक कोई भी गहरा बर्तन ले लीजिए, लेकिन स्टील का बर्तन मत लीजिएगा, कोई भी इस तरह का मेटल का, प्लास्टिक का ले लीजिए, फाइबर का ले लीजिए। और उसमें हम डालेंगे एलोवेरा। आप कोई भी ब्रांड का एलोवेरा ले लीजिए आपके पास जो है, लेकिन आप रेडीमेड अगर इसको स्टोर करके रखना चाहते हैं ना तो फिर रेडीमेड एलोवेरा ही यूज़ कीजिएगा। अदरवाइज़ आप फ्रेश अपने प्लांट का निकालते हैं ना तो फिर वो एक से दो दिन तक ही टिकेगा, वो ख़राब हो जाएगा। तो आ, कोई भी एलोवेरा डाल लीजिए। इसमें विटामिन सी के लिए हम डालेंगे नींबू। अगर आपके पास नींबू की जगह कोई भी एसेंशियल ऑयल है तो वो आप ले सकते हैं, लेकिन मैं इसको बिल्कुल भी आ, कम कॉस्ट में बना रही हूँ तो इसमें मैं नींबू डालूँगी। साथ साथ मैंने एक चम्मच इसमें डाल दिया है गुलाब जल, रोज़ वाटर। इन तीन चीज़ों से हम aloe vera vitamin C mask ready करेंगे। इन तीनों को मैंने मिक्स कर दिया है। मेरा एलोवेरा जेल जो है ख़त्म हो गया है, तो इसी वाले जो है डब्बे में मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा एलोवेरा जो है वो मिक्स हो जाए इसमें। ये माइंड मत कीजिएगा। और मैंने इसको इसी में छोड़ दिया है।
अब एक बाउल लेना है तो वही वाली कटोरी मैं यूज़ कर रही हूँ और इसको आप चाहो तो सिंगल सिंगल फोल्ड करिएगा। मैं डबल एक साथ करके आपको बता रही हूँ, लेकिन आपको यहाँ पे दोनों को अलग कर लेना है या जितने भी मास्क अपने कट किए हैं उनको अलग अलग इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करके इसको नीचे की तरफ बिठा दीजिए हाथ से। अब थोड़ी थोड़ी लिक्विड जो है स्पून की हेल्प से आप इसमें डालिए और थोड़ा थोड़ा इसको पुश कीजिए ऊपर से, ताकि लिक्विड जो है अंदर तक इसमें चला जाए, जितना भी तह इसमें मैंने किया हुआ है मास्क में। तो यहाँ पे करीबन चार से पाँच चम्मच इसमें लग जाएंगे, तीन चार चम्मच तो लग ही जाएंगे जो हमने रेडी किए हैं उतना। तो ये देखिए अभी मैं दिखाती हूँ कि कितना सोख रखा है इसने। तो जितनी भी लिक्विड मैंने डाली है वो देखिए बाउल में एक भी बूंद नहीं है, सारी जो है इसमें जो है अंदर जो है लॉक हो गई है। तो इस तरह से कर लीजिएगा। दस से पंद्रह मिनट आपको वेट करना है ताकि जितनी भी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं सब इसमें मिक्स हो जाए अच्छे से। और आपकी स्किन पे भी जब आए दस मिनट पंद्रह मिनट आप इसको लगाएं तो जितने भी इसके इंग्रेडिएंट्स हैं सबका बेनिफिट आपकी स्किन पे आ जाए। इसीलिए दस से पंद्रह मिनट इसको छोड़ दीजिएगा और ज़्यादा भी आप छोड़ दीजिएगा तो चलेगा। और इस तरह से ओपन करके इसको जिस तरह से आप मास्क अप्लाई करते हैं वैसे अप्लाई कर लीजिएगा। मैंने कल ही मास्क अप्लाई किया था तो इसीलिए मैं इसको यूज़ करके नहीं दिखा रही हूँ, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपकी स्किन में हार्म करे, आपको आप किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट दे। बिल्कुल ज़ीरो पैसे पे हमने बनाया है। पुराने जितने भी आपके पास वाइट कलर के कैरी बैग हैं ट्रांसपेरेंट वाले, उनका यूज़ आप इस तरह से कर सकती हैं और एक बार यूज़ करके आप इनको फेंक सकते हो। स्टोर करने के लिए इस तरह से अलग-अलग पीसेस को आप स्टोर कीजिएगा, एक साथ मत स्टोर करिएगा, नहीं तो क्या होगा कि फिर आप जब निकालोगे उसको तो आपको उसमें प्रॉब्लम होगी। इसीलिए एक एक पीस इस तरह से फोल्ड कीजिए और फोल्ड करके किसी भी छोटी डिब्बी में आप उसको लॉक करके रख सकते हैं और फ्रीज़ में रखिएगा तो जब लगाइएगा तो वो जो है कूल इफ़ेक्ट देगा, जो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये वाला मैंने जो है एलोवेरा और विटामिन सी का बनाया है। आपको और भी बनाना है तो आप हाँ जो है खीरे का बना सकते हैं, टमाटर का बना सकते हैं, अलग-अलग फ्लेवर का आप बना सकते हैं और इस तरह से आप इसको स्टोर कर सकते हैं। थोड़ी सी लिक्विड मैं इसमें निकाल के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए जिस तरह से आपके फेस पे लिक्विड आ, आता है, एक ग्लो आता है, उसी तरह से ये ग्लो भी देगा, शाइन भी देगा। वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट जरूर करिएगा। बताइएगा कौन सी हैक अच्छी लगी। Thank you, bye.